JTC Holidays प्रस्तुत करता है Himachal bus package. Package 12 nights and 13 days का है। कवर किए गए डेस्टिनेशंस है Shimla Manali Dalhousie Amritsar. गुजराती, पंजाबी और जैन भोजन। Two by two AC, non AC sitting bus. प्रतिदिन एक लीटर पानी की बोतल पर सीट। hotel के कमरे में रहें प्रति परिवार। यात्रा के दौरान नाश्ता। यात्रा के दौरान दोपहर का भोजन। यात्रा के दौरान रात का भोजन। यात्रा के दौरान मिठाई। बस राजकोट से सुबह सात बजे, सूरत से सुबह सात बजे, बड़ौदा से सुबह ग्यारह बजे, अहमदाबाद से दोपहर दो बजे निकलेगी। डे टू, जयपुर में अंबर पैलेस आमेर शहर और अंबर किला मूल रूप से राजा मान सिंह द्वारा बनाया गया था और बाद में सवाई जय सिंह द्वारा रेनोवेशन किए गए थे। बिरला टेम्पल, इसका निर्माण 1988 में बिरला फाउंडेशन ने किया था और इसका निर्माण पूरी तरह से सफ़ेद मार्बल से किया गया है। जल महल जयपुर शहर में मानसागर झील के बीच में एक महल है। महल मूल रूप से 1699 में बनाया गया था। राजस्थानी हैंडमेड चीजों की खरीदारी। रात्रि रोकान जयपुर में। जयपुर से प्रस्थान। देर रात शिमला में आगमन। रात्रि रोकान शिमला में। डे फोर शिमला में। माल रोड शिमला का प्रमुख हैंगआउट पॉइंट और शॉपिंग सेंटर है। ब्रिटिश शासन के दौरान निर्मित मॉल रोड the ridge के नीचे एक स्तर पर स्थित है। कुफरी भारत के शिमला जिले का एक रिजॉर्ट हिल स्टेशन है। यह नेशनल हाईवे 22 पर राज्य की राजधानी शिमला से 20 किलोमीटर दूर स्थित है। बर्फ पर फिसलने के लिए स्की का उपयोग करके स्कीइंग या तो खेलकूद या मनोरंजक गतिविधि है। स्की का उपयोग विशेष जूतों के साथ किया जाता है जो एक बंधन के साथ उनसे जुड़े होते हैं। याक, जिसे टार्टरी बैल, घुरघुराने वाले बैल या बालों वाले मवेशी के रूप में भी जाना जाता है, लंबे बालों वाले पालतू मवेशियों की एक प्रजाति है। Mountain biking off road cycle चलाने का एक खेल है, अक्सर उबड़ खाबड़ इलाकों में, आमतौर पर विशेष रूप से डिजाइन की गई माउंटेन बाइक का उपयोग करते हुए। जाखू मंदिर शिमला का एक प्राचीन मंदिर है, जो हिंदू देवता भगवान हनुमान को समर्पित है। यह शिमला की सबसे ऊंची चोटी जाखू हिल पर स्थित है। पैराग्लाइडिंग उड़ान पैराग्लाइडर का मनोरंजक और प्रतिस्पर्धी साहसिक खेल है। हल्के, मुक्त उड़ान, बिना किसी कठोर प्राथमिक संरचना वाले पैदल प्रक्षेपित ग्लाइडर विमान। एक घुड़सवारी घोड़ा या एक काठी घोड़ा एक घोड़ा है जिसका उपयोग घुड़सवारों द्वारा मनोरंजन या परिवहन के लिए किया जाता है। रात्रि रोकान शिमला में। डे फाइव मनाली में। शुद्ध ऊन सामग्री से बने इस कुल्लू शॉल के साथ अपनी अलमारी को एक्सेसराइज करें। यह खूबसूरत शॉल गर्म कवर पहनने के लिए, बदलते मौसम के दौरान सामाजिक या आकस्मिक अवसरों के लिए और विशेष रूप से सर्दियों के दौरान आदर्श है।
राफ्टिंग एक ऐसा खेल है जिसमें राफ्टर्स अन्य टीमों के साथ दौड़ने के लिए एक इन्फ्लेटेबल बेड़ा का उपयोग करते हैं। गंतव्य तक पहुंचने वाली टीम पहले दौड़ जीतती है। कुल्लू में वैष्णो देवी मंदिर ब्यास नदी के तट पर स्थित है। भगवान शिव की पत्नी के नाम पर भव्य मंदिर का निर्माण वर्ष 1966 में स्वामी सेवक दास जी महाराज नामक एक संत द्वारा किया गया था। रात्रि रोकान मनाली में। डे सिक्स मनाली में। रोहतांग पास भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश में मनाली से लगभग इक्यावन किलोमीटर दूर हिमालय की पीर पंजाल रेंज के पूर्वी छोर पर एक उच्च पर्वतीय पास है। सोलांग घाटी हिमाचल प्रदेश में कुल्लू घाटी के शीर्ष पर एक साइड वैली है, जो रोहतांग दर्रे के रास्ते में रिजॉर्ट शहर मनाली से 14 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में है। अटल टनल भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर भारत के हिमाचल प्रदेश में लेह मनाली राजमार्ग पर हिमालय के पूर्वी पीर पंजाल रेंज में रोहतांग दर्रे के नीचे बनी एक राजमार्ग सुरंग है। रात्रि रोकान मनाली में। डे सेवन मनाली में। हिडिम्बा देवी मंदिर, जिसे स्थानीय रूप से ढुंगारी मंदिर के रूप में जाना जाता है, जिसे विभिन्न रूप से हडिम्बा मंदिर के रूप में भी जाना जाता है, मनाली में स्थित है। मनाली में क्लब हाउस मनलसू नाला के तट पर स्थापित एक मनोरंजन और साहसिक वापसी है, जो लुभावनी ब्यास नदी की एक शाखा है। वशिष्ठ मनाली से लगभग तीन किलोमीटर दूर ब्यास नदी के पार स्थित एक छोटा सा गांव है। यह खूबसूरत गांव अपने सल्फर युक्त गर्म पानी के झरनों और झरनों के बगल में बने वशिष्ठ मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। ओल्ड मनाली एक आकर्षक, आरामदेह जिला है, जो अपनी जंगली पहाड़ी पगडंडियों, सेब के बागों और मनासलू नदी के किनारे के दर्शनीय स्थलों के लिए जाना जाता है। जोगिनी वाटरफॉल एक खूबसूरत जगह है जिसके चारों ओर हरी भरी हरियाली है और एक शक्तिशाली ऊंचाई से गिरता हुआ झरना है। कलातोप वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी चंबा जिले के कलातोप और खज्जियार में तीस दशमलव छह नौ किलोमीटर लंबा पशु सैंक्चुरी है। रात्रि रोकान मनाली में। डे एट डलहौजी के लिए प्रस्थान। रात्रि रोकान डलहौजी में। डे नाइन डलहौजी में। पंचपोला वाटरफॉल हरे और ताजे पेड़ों से घिरा हुआ है जिसमें देवदार और देवदार के पेड़ शामिल हैं। खज्जियार झील चंबा जिले के खज्जियार में स्थित है। यह समुद्र तल से लगभग एक हज़ार नौ सौ इक्यावन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। सेंट फ्रांसिस चर्च डलहौजी का एक प्रसिद्ध प्राचीन चर्च है। यह एक कैथोलिक चर्च है जिसे भारत में औपनिवेशिक शासन के दौरान बनाया गया था। लक्ष्मी नारायण मंदिर भगवान विष्णु और भगवान शिव को समर्पित दसवीं शताब्दी पुरानी इमारत है। बखरोटा हिल्स डलहौजी का सबसे ऊंचा क्षेत्र है और बखरोटा वॉक नामक एक सड़क से घिरा हुआ है जो खज्जियार की ओर जाता है।
चमरा बांध रावी नदी को बांधता है और इस क्षेत्र में हाइड्रोइलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट का समर्थन करता है। यह डलहौजी शहर के पास स्थित है। रॉक गार्डन चंबा से डलहौजी की मुख्य सड़क पर स्थित है। यह बड़ी चट्टानों और प्राकृतिक जल संसाधनों के साथ एक छोटा सा प्राकृतिक स्थान है। रात्रि रोकान डलहौजी में। डे टेन डलहौजी से प्रस्थान। अटारी वाघा सीमा पर ध्वजारोहण समारोह एक दैनिक सैन्य अभ्यास है जिसका भारत और पाकिस्तान के सुरक्षा बलों ने संयुक्त रूप से उन्नीस सौ उनसठ से पालन किया है। इस अभ्यास में विस्तृत और तेज नृत्य जैसे युद्धाभ्यास और पैरों को जितना संभव हो उतना ऊपर उठाना शामिल है, जिसे रंगीन के रूप में वर्णित किया गया है। स्वर्ण मंदिर भारत के पंजाब राज्य के Amritsar शहर में स्थित एक गुरुद्वारा है। यह सिख धर्म का प्रमुख आध्यात्मिक स्थल है। जलियांवाला बाग एक ऐतिहासिक उद्यान और राष्ट्रीय महत्व का स्मारक है जो Amritsar में स्वर्ण मंदिर परिसर के करीब है, जो घायल और मारे गए लोगों की स्मृति में संरक्षित है। रात्रि रोकान Amritsar में। डे इलेवन Amritsar से प्रस्थान। बीकानेर में आगमन। डे ट्वेल्व बीकानेर में। जूनागढ़ किला भारत के राजस्थान राज्य के बीकानेर शहर में स्थित एक किला है। किले को मूल रूप से चिंतामणि कहा जाता था और इसका नाम बदलकर जूनागढ़ या पुराना किला कर दिया गया था। बीकानेर एक ऐसा शहर है जिसका निर्माण स्वयं एक विशाल किले के चारों ओर किया गया है। शहर और उसके आसपास के किले भव्य दर्शनीय स्थल बनाते हैं। थार रेगिस्तान से घिरा राजस्थान का बीकानेर शहर ऊंट सफारी और डेजर्ट कैंपिंग के लिए मशहूर है। यह रेगिस्तान से प्यार करने वाले पर्यटकों और यात्रियों के लिए सबसे अच्छे शहर में से एक है। घर वापस। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।